पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर आज पूर्वी सिंहभूम जिला के घाटशिला में नेताजी सुभाष चंद्र बोस नगर भवन में पेंशन चेतना यात्रा सह जिला अधिवेशन कार्यक्रम का आयोजन National Movement for Old Pension Scheme Jharkhand के बैनर तले किया गया। इस कार्यक्रम का शुभारंभ सभी NPS कर्मियों ने NPS go back, OPS come back आदि नारा लगाते हुए नगर भवन का चक्कर लगाया तथा सभी NPS कर्मी नगर भवन में आकर कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ दीप जलाकर किया गया। मौके पर उपस्थित घाटशिला प्रखंड के प्रखंड संयोजक श्री उत्पल चक्रवर्ती ने सभी NPS कर्मियों का स्वागत करते हुए सभी को बधाई दिया। वहीं मौके पर उपस्थित NMOPS JHARKHAND के प्रांतीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष श्री उज्जवल कुमार तिवारी ने कहा कि हमें अपने लक्ष्य की प्राप्ति तक अपने आंदोलन को तेज बनाए रखना है, जब तक हमें पुरानी पेंशन मिल नहीं जाती है। वहीं मंच से NMOPS के कोल्हान प्रभारी ब्रजमोहन यादव ने NPS की खामियों को उजागर किया और जल्द से जल्द पुरानी पेंशन को लागू करने के लिए सरकार से अपील किया। प्रांतीय कमेटी की ओर से सम्मिलित NMOPS के महासचिव श्री आनंद केसर साहू ने कहा कि NPS में बहुत अधिक खामियां हैं और हमें यह मंजूर नहीं है। साथ ही NMOPS के उप महासचिव श्री संजय कुमार ने सभी विभागों के NPS कर्मियों को आह्वान किया और कहा कि NMOPS एक संगठन नहीं है, बल्कि यह सभी विभागों विभागों का एक महासंगठन है। इसलिए सभी NPS कर्मी NMOPS के इस आंदोलन में साथ दें। वहीं मंच पर उपस्थित रांची जिला के जिला संयोजक श्री कयामुद्दीन खान ने पूर्वी सिंहभूम के सभी NPS कर्मियों को आह्वान करते हुए कहा कि सभी कर्मी रांची के आंदोलन में भाग लें और उन सभी का स्वागत हम अपने बारातियों से भी अधिक स्वागत करेंगे। साथ ही NMOPS सरायकेला के जिला संयोजक श्री अमित कुमार महतो ने मंच से गरजते हुए कहा कि सरकार जल्द से जल्द सभी कर्मचारियों को पुरानी पेंशन लागू कर दे, वरना हम अपने आंदोलन को इतना उग्र कर देंगे कि हेमंत सरकार हमें संभाल नहीं सकती है। वहीं मौके पर उपस्थित NMOPS महिला प्रकोष्ठ की उपाध्यक्ष श्रीमती मंजूषा महतो ने मंच से नारी शक्तियों को आह्वान किया और कहा कि इस आंदोलन में अधिक से अधिक नारी शक्ति जुड़ें और अपने बुढ़ापे की लाठी को मजबूत करने में सहारा दें। साथ ही आज NMOPS पूर्वी सिंहभूम की पूर्व जिला कमेटी को भंग करते हुए एक नई कमेटी का गठन किया गया। इस कार्यक्रम का संचालन सागिर अहमद एवं अनीता महतो ने किया तथा इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए दिन रात मेहनत करते हुए NMOPS घाटशिला के प्रखंड संयोजक श्री उत्पल चक्रवर्ती, NMOPS मुसाबनी के प्रखंड संयोजक श्री गदाधर महतो, NMOPS धालभूमगढ़ के प्रखंड संयोजक श्री कार्तिक गोप एवं सभी प्रखंड संयोजक तथा उनकी संपूर्ण टीम ने दिन रात एक करते हुए इस कार्यक्रम को सफल बताया। साथ ही साथ आपको बताते चले कि इस कार्यक्रम में हजारों की संख्या में पूर्वी सिंहभूम जिला के NPS कर्मियों अर्थात सभी विभागों के NPS कर्मियों ने हिस्सा लिया और सरकार से यह मांग किया गया कि जल्द से जल्द हमारे बुढ़ापे की लाठी को सरकार वापस करे, अर्थात NPS को हटाते हुए संपूर्ण राज्य में सभी विभागों के 2004 के बाद नियुक्त होने वाले उन सभी NPS कर्मियों को पुरानी पेंशन लागू कर दे और साथ ही साथ हमारे बुढ़ापे की लाठी को वापस कर दे, वरना हम लोग अपने आंदोलन को आज अपने ज़िला में किए हैं, आने वाले दिनों में हम अपने राज्य में इससे भी बड़े आंदोलन की तैयारी अवश्य करेंगे।
काफिले हम सदा सजग है। काफिले हम।